दोस्तों बहुत सारे दोस्त पूछ रहे हैं कि भाई आपके नए चैनल का लिंक कहाँ पर है या नया चैनल किस तरह से देखे आपका कहकर। देखिए दोस्त, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हूँ, जो अपना नया ब्लॉग चैनल है, यानी डेली क्या क्या कर रहा हूँ मैं उस पर मिल जाएगा। और तीन वीडियोस अपलोड हो चुके हैं। वो पहला वीडियो क्या है और थो-, थोड़े वीडियोस ऐसे है कि murgi ke bache बात कर रहे हैं, बहुत अलग कॉन्सेप्ट से अच्छी सी इन्फॉर्मेशन और अच्छी सी एंटरटेनमेंट होगी वो चैनल पर आपको। इसीलिए डिस्क्रिप्शन में नए चैनल का लिंक है और azmath pasha vlogs कहकर मारोगे तो भी अभी सर्चिंग में आए शायद, में भी लगता है, मतलब कि थोड़ा सा नया चैनल है ना, सर्चिंग में उतना जल्दी नहीं आता है, बट डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हूँ, जाकर subscribe कर लीजिए, वीडियोस देखिए और बेल आइकॉन की घंटी दबाकर ऑल ज़रूर कर लेना और आपका प्यार भी जताना कमेंट्स लाइक्स के थ्रू। hi friends, मैं आपका दोस्त azmath. आज की अपनी ओरिजिनल desi murgi palan की टॉपिक है murgi को अंडों पे कब बिठाना चाहिए। यानी देखिए, कुछ मुर्गियां दस अंडे देते हैं, कुछ मुर्गियां पंद्रह अंडे दे देते हैं, कुछ मुर्गियां बारह अंडे दे देते हैं। अगर से मुर्गी एग्जैक्ट पंद्रह अंडे देकर खुड़क बैठ रहे हैं हर मुर्गियां, हर ओरिजिनल desi मुर्गियां, तो हम क्या समझते थे, पंद्रह अंडे हो गए के बाद मुर्गी को अंडों पर बिठा सकते हैं कहकर समझ सकते थे। बट क्या है, हर मुर्गी पंद्रह अंडे नहीं देती ना दोस्त, और हर मुर्गी बारह भी अंडे नहीं देती, हर मुर्गी दस भी अंडे नहीं देती। तो हमको क्या पता करना है अभी अंडों पे फिर किस तरह से बिठाना है मुर्गी को, कब बिठाना चाहिए, दस अंडे दिए के बाद बिठाना है या बारह अंडे दिए के बाद या पंद्रह अंडे दिए के बाद, कितने अंडे दिए के बाद अंडों पे बिठाना है मुर्गी को, ये जानना बहुत ज़रूरी रहता है दोस्त। अभी ये मुर्गी देखिए, एक भी अंडा बाहर नहीं निकाले जैसा, बाहर नहीं छोड़े जैसा, सब अंडों को कवर कर कर अच्छे से खुड़क होकर बैठ गई है। फिर अभी जल्दी से बताते हैं कि अंडों पे कब बिठाना चाहिए, मुर्गी कितने अंडे देती है। हमारी ये मुर्गी अभी आपको वीडियो में दिखाई दे रही है, तो ये मुर्गी कितने अंडे देती है, किस तरह से पहचान है। फिर देखिए, एक मुर्गी दस भी अंडे दे सकती है, बारह भी अंडे दे सकती है, पंद्रह भी अंडे दे सकती है। फिर हमें खुड़क कब बिठाना है, देखिए आपकी मुर्गी अगर से बारह अंडे दिए या पंद्रह अंडे हो गए उसके और भी खुड़क नहीं हुई है या खुड़क हुई है, कर कर के आवाज़ें कर रही है, देखिए अभी देखिए इस तरह की, थोड़ा सा ये ज़्यादा आवाज़ नहीं कर रही है। अभी ऊपर की एक मुर्गी को दिखाता हूँ मैं आपको, अभी देख रहे हो किस तरह से कर कर की आवाज़ कर रही है। और इसके पंख देखिए और इसका फेस देखिए, इस तरह से होगी तो खुड़क बोलते हैं इसे। जब बारह अंडे दे दी के बाद मुर्गी या पंद्रह अंडे दिए के बाद जब खुड़क बनती है, इस तरह की आवाज़ करती है, तो ये खुड़क मानते हैं। तो हम ये मुर्गी को डायरेक्ट अंडों पे नहीं बिठा देना है दोस्त, अंडे डालकर उसे पंद्रह अंडे दिए तो पंद्रह अंडे डालकर डायरेक्ट अंडों पे बिठा दोगे ना, वो ठीक तरह से नहीं बैठेगी। बहुत सारे भाइयों की यही दिक्कत है, भाई मुर्गी खुड़क तो हो गई है बट अंडों पर ठीक तरह से नहीं बैठ रही है कहकर। तो आपको क्या करना है, इसके पेट के नीचे, यानी देखिए दस, दस अंडे दिए या पंद्रह अंडे दिए, कितने भी अंडे दिए हो दोस्त, इस तरह की आवाज़ कर रही है, देखिए इस तरह की, तो ये कर कर के आवाज़ जब करती है तो मुर्गी एक ही जगह बैठ रही है, ज़्यादा देर तक अंडों पे बैठ रही है, पर पूरा दिन अंडों पे नहीं बैठ रही है। बाहर ज़्यादा एक घंटा, दो घंटे, तीन घंटे अंडों को छोड़कर बाहर भाग जा रही है। तो हमको क्या करना पड़ेगा, एक मुर्गी को हम आज अंडों पे बिठाना समझ रहे हैं, थोड़ा सा वो खुड़क है, समझ में आ रहा है हमें, इस तरह की आवाज़ कर रही है, तो हम इसे क्या करेंगे, चार गंदे अंडे हो जाए या चार शॉप के अंडे हो जाए, दुकान के अंडे, चार अंडे डाल देंगे इसके पेट के नीचे। डालकर क्या करेंगे, तीन दिन तक अंडों पे बिठाएंगे इसे। तीन दिन तक अंडों पे बिठाकर डेली क्या करेंगे, एक दस मिनट के लिए खाने के लिए और ये मल करने के लिए, पानी पीने के लिए छोड़ते रहेंगे। और इस तरह का टोकरे में जब बिठा रहे हैं हम, तो ऊपर से थोड़ा सा, हाँ इस तरह से बिठाए हैं, तो ऊपर से एक टोकरा ढाप देना है। रुकिए अभी और भी क्लैरिटी से बताऊंगा। अभी देखिए इस तरह के टोकरे में यहाँ पर इस तरह के सेटअप में हम यहाँ पर मुर्गी को अंडों पे बिठाए हैं। भाई अंडे है तो एक मुर्गी के पेट के नीचे कहकर बहुत सारे भाइयों को डाउट आता है ना, देख सकते हो। अभी पूरा उठाऊं, देखिए है अंडे, क्योंकि बहुत सारे भाइयों को डाउट आता है ना। तो आपको करना क्या है ये देख लीजिए, दस भी अंडे दिए हो या पंद्रह भी अंडे दिए हो, बारह भी अंडे दिए हो, या एक दिन छोड़कर एक दिन अंडा दे रही हो मुर्गी, तो कुछ भी हो जाए आपको अंडे बिठाते समय क्या करना है, ये मुर्गी को तीन अंडे या चार अंडे दुकान के अंडे डालोगे, बिठा दोगे मुर्गी को। बिठा कर क्या करोगे, ऊपर से इस तरह का और एक टोकरा ऊपर से ढाप दोगे। इस तरह से ढापे तो भी चलेगा। देखिए अभी इस तरह से ढाप रहा हूँ तो मैं, सांद है मुर्गी के ऊपर टोकरे का वेट नहीं रहना है। देखिए वेट बिल्कुल नहीं है, देख सकते हो आप। तो इस तरह से भी ढाप सकते हो, इसको हौंदा भी मार सकते हो। तो मारना है इस तरह से, मार कर आपको डेली दस मिनट के लिए ये टोकरा निकाल देना है। अभी इस तरह से टोकरा निकाल कर इसे उठा देना है। देखिए इस तरह से उठाते हैं, तो यहाँ पर पकड़कर इस तरह से उठाकर दाना खाने के लिए जहाँ पर भी दाना पानी रखे हो इस तरह से छोड़ दीजिए, ताकि ये अभी प्योर ओरिजिनल desi murgi है, इसलिए इस तरह से खुड़क बैठ गई है ये। अभी देख सकते हो आप इस तरह से खुड़क है। दाना खाने के लिए, पानी पीने के लिए इस तरह से बाजू छोड़ दीजिए, दाना खा लेगी वो, पानी पी लेगी। पी ले के बाद दस मिनट बाद टाइम देख लीजिए, दस मिनट के बाद क्या करिए, इस तरह से फिर अंडों पे छोड़ दीजिए मुर्गी को लाकर आपके, फिर ऊपर से टोक-, टोकरा ढाप दीजिए। ढाप दिए के बाद एयर जाना है, इसमें हवा जाना है, बिल्कुल पूरा टाइट नहीं मूस देना है, मुर्गी के ऊपर वेट नहीं रहना है। दो बातें बहुत ध्यान से याद रखिए। तो फिर हम क्या करेंगे, अभी डेली दस मिनट इस तरह से करना है। फिर कल भी सेम आज किस तरह से करें, दस मिनट के लिए खाने को जैसे छोड़े, कल भी छोड़ेंगे हम, फिर परसों भी छोड़ेंगे, तीन दिन छोड़ेंगे। ये तीन दिन में आपको मालूम होगा कि अगर से मुर्गी तीन दिन में अंडा दी है तो उसके सारे अंडे नहीं हो गए दोस्त, और भी अंडा देने बाकी है।
तो और भी जब अंडे देना बाकी रहेगा murgi तो अंडों पे बैठना बहुत मुश्किल रहेगा, ताकि उसके पूरे अंडे ख़त्म नहीं हुए तो अंडों पे कहाँ से बैठेगी वो। तो आपको क्या करना है, और एक दो तीन दिन खुले में छोड़िए उसे, फिर अंडे दे रही है वो तो पता चल जाएगा। अंडे जब बंद कर देगी, अंडे बंद कर दी के बाद इस तरह से खुड़क बैठ जाएगी आराम से। अगर से नहीं बैठ रही है तो इस तरह से ज़बरदस्ती भी आप खुड़क बिठा सकते हो दोस्त, ऊपर से टोकरा रखकर। बट बहुत सारे मुर्गियाँ क्या करते हैं, ऊपर ठहरते हैं, तो अंडों के ऊपर ही ठहर जाते हैं, अंडों के ऊपर नहीं बैठते हैं। तो आपको ये काम ज़रूर करना है। तीन अंडे डालिए, तीन चार अंडे, तीन दिन तक देखिए वो अंडा दे रही है या नहीं दे रही है। अगर से देरी भी हो तो अंडों अंडों पे बैठ जाएंगे, कुछ मुर्गियाँ खुड़क हो जाएंगे। बिना खुड़क के murgi को भी खुड़क करने का तरीका ज़्यादातर यही रहता है।
जब murgi इस तरह से प्योर खुड़क बन जाती है दोस्त, तो ये चार अंडे निकाल दीजिए, ऑमलेट डाल दीजिए या सालन डाल दीजिए, खा ले सकते हो। और इसके पेट के नीचे नए अंडे जितने भी दिए है उतने डालकर बिठा दीजिए, मैक्सिमम एटीन डाल सकते हो।
देखियो ना दोस्त आज का वीडियो, उम्मीद करते हैं सभी को पसंद आया होगा, और पसंद आए तो दिल से एक लाइक भी मार देना और एक अच्छा सा कमेंट भी कर देना। और नए हो अपने चैनल पे तो लाल कलर का subscribe बटन दबाकर बाजू की बेल आइकॉन की घंटी दबाकर ऑल कर लेना। Thank you so much, have a nice day. कल नए चैनल पे यानी azmath pasha vlogs channel पे नया वीडियो आ रहा है दोस्त, मॉर्निंग के आठ बजे, बहुत मज़ा आने वाला है, इसीलिए वीडियो लगाइए, आराम से एक चाय ले लीजिए, या आपको मेरी तरह दूध की आदत है तो दूध भी ले लेकर वीडियो देख लेते, एंजॉय करिए।